स्वागत है आप लोगों का आपका अपने ही चैनल King Fantasy Tips में। इस वीडियो में मैं आपको कवर करने वाला हूं Peshawar Zalmi versus Karachi Kings का पाकिस्तान सुपर लीग्स का मैच नंबर 19, जो कि बहुत ही मज़ा आने वाला है इस मैच में। इस मैच में हम लोग बहुत ही ज़्यादा एंजॉय करेंगे और विनिंग भी करेंगे। डेट जो कि 13 फरवरी यानी कि आज दोपहर 3 बजे से मैच स्टार्ट होगा। 3 पीएम से इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से 3 बजे से मैच स्टार्ट होगा और बहुत ही अच्छे तरीके से मैच होने वाला है, जिसका हम लोग कवर करेंगे, जो कि वेन्यू रहने वाली है गद्दाफी स्टेडियम लाहौर, जो कि 2-3 मैचों से यहीं पे खिलाया जा रहा है गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में ही। गाइज इसमें आपको dream eleven team, S L plus G L और सबसे ज़्यादा रैंक 1 पे फोकस रहेगा। तो रैंक 1 को कैसे मतलब कि अचीव किया जाए उस पर ज़्यादा फोकस रहेगा। तो आप लोग जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को टोटली वॉच कीजिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। पिच रिपोर्ट की मैं बात करूं, आप इसे Sony live, Sony Sony sports network पर आप इसके लाइव भी देख सकते हैं। पिच रिपोर्ट की मैं बात करूं तो पिच रिपोर्ट जो कि the pitch is likely to provide maximum support to the batters and to the bowlers. मैं आपको बता दूं कि एट्टी टू नाइन्टी परसेंट ये बॉलर्स को, बैट्समैन को सपोर्ट करता है, एट्टी टू नाइन्टी परसेंट बैट्समैन को, और दस से बीस परसेंट, दस से बीस परसेंट यहाँ से बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे बॉलर्स को ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलता है, इस पे बॉलर्स को ज़्यादा काम करना पड़ता है, मतलब कि अपने टैलेंट पे विकेट लेना रहता है आपको। अगर आपके पास टैलेंट है तो आप विकेट ले सकते हैं और वो भी बढ़िया से विकेट निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास टैलेंट नहीं है तो आप यहाँ से कुछ, आपको यहाँ से ज़्यादा मदद नहीं मिलने वाली है, यहाँ से आप भाग भरोसे ज़्यादा विकेट नहीं निकाल पाओगे। यहाँ से Peshawar Zalmi और कराची किंग्स का प्रोबेबल प्लेइंग 11 जो कि कौन-कौन से खेल सकते हैं उनकी मैं बात करूं तो यहाँ से Peshawar Zalmi की बात करूं, जो कि Peshawar Zalmi की तरफ से कौन-कौन से खेलने वाले हैं 11 प्लेयर के नाम, तो यहाँ से कमरान अकमल, लियाम लिविंगस्टन, हैदर अली, शोएब मलिक, यहाँ से Sherfane Rutherford, Hussain Talat, Ben Cutting, Wahab Riaz captain है अपनी टीम Peshawar Zalmi के लिए, मोहम्मद उमैर, साकिब महमूद, सलमान इरशद। यहाँ से कराची किंग्स की मैं बात करूँ, जो कि यहाँ से तो मैंने आपको बता दिया कि जो Peshawar Zalmi है, Peshawar Zalmi का भी बहुत ही बढ़िया लाइनअप है, लेकिन मैं अब कराची किंग्स की बात करूँ, जो कि ये मेरे को मतलब कि कराची किंग्स के, कराची किंग्स पे भारी पड़ेगा Peshawar Zalmi, ये आप लिख के ले लो, क्योंकि कराची किंग्स बहुत ही घटिया प्लेइंग कर रहे हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि इसका प्लेइंग 11 मतलब कि ये बहुत ही अच्छा इसका तगड़ा लाइनअप है तो अच्छा करेगा, नहीं, ये अच्छा नहीं कर पाते हैं, पता नहीं क्यों, लेकिन उम्मीद रहेगा। और मैच आगे देखिए क्या क्या होता है। बाबर आजम जो कि कैप्टन है, बस यही कुछ कुछ अपनी तरफ से जो भी मेहनत है कर रहे हैं। यहाँ शारजिल खान, साहिबज़ादा फरमान विकेट कीपर है अपनी टीम कराची किंग्स के लिए, Ian Cockbain, Mohammad Nabi, Lewis Gregory, Imad Wasim, Chris Jordan, Mohammad Taha, Umaid Saif, Asif, Umain Sharman Shinwari. यहाँ पे आप देखेंगे तो इनका जो बहुत ही बढ़िया लाइनअप है, लेकिन अच्छा परफॉर्मेंस क्यों नहीं कर पाते, इनके पास कंसिस्टेंसी नहीं है और इनके पास जो होता है कि मैनेज करने का मतलब कि ये मैनेज अच्छे से नहीं कर पाते हैं। टॉप पिक्स की मैं बात करूँ Peshawar Zalmi versus Karachi Kings के ड्रीम इलेवन मैच के लिए, तो टॉप पिक्स बैटर्स में होने वाले हैं शोएब मलिक, जो कि एक सौ सत्तासी रन छः मैचेज में बनाए हैं। छः मैचेज में एक सौ सत्तासी रन बनाए हैं और छियालीस प्लस का इनका एवरेज है। और स्ट्राइक रेट की मैं बात करूं तो स्ट्राइक रेट जो कि 140 प्लस का स्ट्राइक रेट है और स्ट्राइक रेट में इसके साथ साथ इन्होंने एक हाफ सेंचुरी भी बनाए हैं, 50 प्लस रन भी स्कोर किया है। तो गई शोएब मल-, शोएब मलिक आपके लिए टॉप पिक्स बैटर्स में फर्स्ट चॉइस होने वाले हैं। बाबर आजम जो कि सेकंड चॉइस यहाँ से एक सौ चौरानवे रन पाँच मैचेज में इन्होंने बनाया है और इनका एवरेज है जो कि 48 प्लस का इनका एवरेज रहा है और पाँच मैचेज इन मतलब कि पाँच मैचेज में 48 प्लस का एवरेज है, जो कि मान लीजिए 50 प्लस का एवरेज है और एक सौ अट्ठारह, एक सौ बीस प्लस का इनका स्ट्राइक रेट है। इनका स्ट्राइक रेट अपनी टीम के कुछ प्लेयर्स के चलते इनका स्ट्राइक रेट भी गिर चुका है और इनका इन्होंने एक हाफ सेंचुरी भी बनाया है। टॉप पिक्स ऑलराउंडर्स की मैं बात करूँ जो कि टॉप पिक्स ऑलराउंडर्स में फर्स्ट चॉइस यहाँ से मोहम्मद नबी होने वाले हैं, जो कि चार विकेट्स पाँच मैचेज में लिए हैं और इनका एवरेज है विकेट लेने का यहाँ से छब्बीस का एवरेज है। इकोनॉमी की मैं बात करूँ जो कि छः के सात के नीचे इकोनॉमी रहता है, जो कि बहुत ही अच्छे तरीके से बॉल अच्छे मतलब कि फास्ट फास्ट डालकर चल जाते हैं। यहाँ से स्ट्राइक रेट की मैं बात करूँ जो कि छब्बीस का है। बॉलिंग के स्ट्राइक रेट की मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने बेरासी रन बनाया है बैट से और बीस रन बीस का जिनका एवरेज है और एक एक सौ सत्तर का सत्रह का स्ट्राइक रेट है। एक सौ ट्वेंटी मान मान लीजिए कि एक सौ बीस प्लस का इनका स्ट्राइक रेट है और छब्बीस बीस प्लस का इनका स्ट्राइक एवरेज है। गाइज बेन कटिंग की मैं बात करूँ जो कि बेन कटिंग तीन एक सौ पैंतीस रन छः मैचेज में इन्होंने बनाया है और तैंतीस प्लस का इनका एवरेज है और उसके साथ साथ एक डेढ़ सौ प्लस का स्ट्राइक रेट है, जो कि हिटिंग जोन में अभी चल रहे हैं और हिट करते करते हुए रन बना रहे हैं। फिफ्टी प्लस रन भी एक स्कोर किए हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं अपनी टीम के लिए और टीम को विन करवाने में इनका हाथ रहता है, जो कि बेन कटिंग बहुत ही अच्छे तरीके से Peshawar Zalmi को परफॉर्मेंस दे रहे हैं। टॉप पिक्स बॉलर्स में आपको मैं बात करूँ जो कि उमैद आसिफ, जो कि छः विकेट चार मैचेज में इन्होंने लिया है और आप इनके साथ मतलब टॉप पिक्स है तो आप इनको इनके मैं बात करूँ जो कि एवरेज इनका है सत्रह का एवरेज है, इकोनॉमी आठ के नीचे का है और स्ट्राइक रेट जो कि चौदह का है। बॉलिंग के स्ट्राइक रेट और इकोनॉमी और एवरेज में बता रहा हूँ। सलमान इरशाद की मैं बात करूँ जो कि पाँच विकेट चार मैचेज में लिया है और अट्ठाईस प्लस का इनका एवरेज है और नौ का नीचे का इनका जो इकोनॉमी रहता है, ज़्यादा ये मतलब इन इकोनॉमी मतलब ज़्यादा इनका इकोनॉमी नहीं है, ये थोड़ा कम ही पिटते हैं लेकिन बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं और इनका जो स्ट्राइक रेट है बॉलिंग का उन्नीस है।
टॉपिक्स आपको मैं विकेट कीपर में बताऊं तो कमरान अकमल जो कि छिहत्तर रन चार मैचेज में बनाए हैं, उन्नीस का एवरेज है और उसके साथ साथ एक सौ तीस प्लस, एक सौ तीस प्लस का इनका जो कि स्ट्राइक रेट है, जो कि बहुत ही बढ़िया खेले। भले ही कुछ मैचेज में मतलब स्टार्टिंग में ही आउट होकर चले गए ओपनिंग करने, लेकिन उम्मीद है कि अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और करेंगे भी, क्योंकि बहुत ही बढ़िया प्लेयर है। यहाँ से Peshawar Zalmi और कराची किंग्स के मस्ट पिक्स की मैं बात करूँ ड्रीम इलेवन मैच के लिए मस्ट पिक की मैं बात कर रहा हूँ, प्लेयर स्टैटिक्स दूंगा और ड्रीम इलेवन पॉइंट्स में दिखाता हूँ। शोएब मलिक की मैं बात करूँ जो कि एक सौ सत्तासी रन तीन सौ चौवन पॉइंट्स, यहाँ से एक सौ सत्तासी रन स्कोर किए हैं, तीन सौ चौवन पॉइंट्स वहाँ पर आपको शो होगा। बाबर आजम एक सौ चौरानवे रन स्कोर किए हैं, तीन सौ एक पॉइंट शो होगा। मोहम्मद नबी मतलब ड्रीम इलेवन में आप साइड में जाइएगा तो वहाँ पे इतना शो होगा, एक तीन सौ चौवन पॉइंट्स, एक तीन सौ एक पॉइंट्स। मोहम्मद नबी जो कि बेरासी रन स्कोर किए हैं और चार विकेट्स लिए हैं तो उनका दो सौ चौवन पॉइंट्स शो होगा। और यहाँ से उम्मीद सैफ की मैं बात करूँ जो कि पाँच विकेट लिए हैं, छः विकेट लिए हैं उम्मीद आसिफ ने और एक सौ अट्ठासी पॉइंट्स आपको ड्रीम इलेवन में शो होगा। बेन कटिंग ने एक सौ पैंतीस रन बैट से स्कोर किए हैं, दो सौ इकतीस पॉइंट्स वहाँ पे शो हो रहा होगा, क्योंकि Ben Cutting as a bowler नहीं आया है खेलने के लिए, एज अ बैट्समैन खेलने के लिए आए हैं। यहाँ से Peshawar Zalmi वर्सेज कराची किंग्स के रिस्की कैप्टनसी चॉइस आपको मैं बता दूं तो रिस्की कैप्टनसी चॉइस मेरे तरफ से कैप क्रिस जॉर्डन होने वाले हैं, जो कि दो विकेट पहले ही मैच में इन्होंने पिक किया है और मतलब कि छब्बीस छत्तीस रन अभी तक दिए हैं पहले मैच में, जो कि चार नौ नौ के नीचे का मतलब कि एवरेज है इनका। और एवरेज के साथ साथ इन्होंने दो विकेट्स भी पिक किया, नाइन के नीचे एवरेज है जो कि आपको माइनस में नहीं ले जाएंगे और विनिंग मतलब कि एवरेज भी डाउन रहेगा और उसके साथ साथ इकोनॉमी गाइज इकोनॉमी भी डाउन रहेगा, उसके साथ साथ आपको विकेट्स भी देंगे। He might not be the right person to name the captain because there are so many other players. मैं आपको बता दूं कि ये मेरा सही डिसीजन नहीं है कि मैं इनको आपको मैं आपको कैप्टन बनाने के लिए बोलूं, लेकिन मैं आपको एक सजेशन दे रहा हूं कि आप इनको अगर आप पाँच छः टीम लगाते हैं तो आप इनको ज़रूर लगाएं, क्योंकि ये मेरा सजेशन हंड्रेड परसेंट मैं, मैं मतलब कि जो देता हूँ दो तीन मैचों में, दो मैचेज में एक मैचेज ज़रूर सक्सेसफुल होता है, ये आप ध्यान रखना। यार मैं सो मतलब बहुत ही ज़्यादा प्लेयर्स हैं, उनमें भी उनमें आपको कैप्टन्स में चुनना है क्योंकि वो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, लेकिन आप उनको ज़रूर ले। वहाब रियाज जो कि सेकंड कैप्टनसी चॉइस में मैं बता दूं जो दो विकेट पाँच मैचेज में अभी तक पिक करने में कामयाब रहे हैं और सबसे ज़्यादा डॉट इनके डालने का मतलब कि जो जो सबसे ज़्यादा डॉट डालने का रिकॉर्ड भी जीते हुए हैं, जो कि टी टेन में सबसे ज़्यादा डॉट डालने का, तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया बॉलर है। बस ये है कि ये अभी फॉर्म में नहीं है, ये आ सकते हैं, आप इस पर बहुत ही बड़ा रिस्क ले सकते हैं वाइस कैप्टन बना के, वाइस कैप्टन बना के आप इन पे बहुत ही बड़ा रिस्क ले सकते हैं। और इसके साथ साथ he is picked as a captain of this side.
और कैप्टन भी अपनी टीम के लिए। तो गाइज़ आपके ऊपर है, Peshawar Zalmi के कैप्टन भी हैं और बस आपके ऊपर है कि आप इनको पिक करना चाहेंगे या फिर नहीं। यहाँ से प्लेयर आपको किन किन से बच के चलना है, यान कॉकबेन जो कि दो मैचेस खेले हैं और तैंतीस रन स्कोर किए हैं, एक सौ सैंतीस प्लस का इनका स्ट्राइक रेट है और इनसे आपको बच कर चलना है। अगर हो सके तो आप इनको पिक कर लेना, क्योंकि आप इनको पिक करोगे तो ठीक रहेगा। लेकिन लेकिन यहाँ पे आपको मैं बता दूँ ग्यारह प्लेयर को कैसे कैसे अगर मैनेज करना रहता है, पिक करना रहता है, उसमें अगर आप इनको पिक करेंगे तो आपका हो सकता है कि ये अभी फॉर्म में नहीं है, आपको लॉस देंगे। तो आप लोग ध्यान रहे, अगर आपको जगह मिले तो इनको पिक करें, अगर अदरवाइज आपके पास जगह ना हो तो आप इनको हटा भी सकते हैं। आप, मैंने आपको जो टीम एनालिसिस मतलब कि आपको मैं दिखाया, एनालिसिस करवाया, तो आप अपने ही हिसाब से अपनी टीम क्रिएट कीजिए। और आपको तो टेलीग्राम चैनल पे टीम मिल ही जाती है, बस आप लोग अपने से कुछ टीम्स क्रिएट कीजिए। तो गाइज कैसा लगा मेरा वीडियो? आप, आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, इतना दिल से मैंने ये वीडियो को बनाया है, आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चेक कर दो चैनल को सब्सक्राइब, और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने भाई को प्यार दे दो और कमेंट में ज़रूर बताना कि ये वीडियो कैसा लगा। ये सबसे अलग वीडियो मैंने बनाया है, जो कि बोलने का तरीका और उसके साथ साथ जो वॉइस है वो कितना क्लियर आ रही है। अब चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कर देना कि मेरे से एक भी जो वीडियो मैं डालूँ आपको, आपको जो एक भी अपडेट आपसे मिस ना हो और आप हमेशा विनिंग हमेशा करते ही रहे। आप टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाओगे तो G L plus S L team हर मैचेज के हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम मिलेंगी। तो गाइस जल्दी से जाइए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाइए। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, see you soon, tata, bye bye, take care, love you.